नमस्कार बच्चों, आप कैसे हैं? घर में सकुषल है ना? आप सबको हिंदी की कक्षा में हार्दिक स्वागत। अपनी पार्षालावों के दिवारों पर, मंदिरों के दिवारों पर या सार्वजनिक स्थलों के दिवारों पर कुछ वाक्य देखे होंगे। अपना लक्ष प्राप्त कर सकता है। ऐसे वाक्य देखे होंगे। इस सब क्या है? हाँ, कुछ लोग कहते है। कोटेशन्स सही कहा आपने। इनको हिंदी में नीती वाक्य कहते हैं या नीती वचन या सूक्तियां कहते हैं। इन सूक्तियां या नीती वाक्य क्यों लिखते हैं। इनका अनुसरन करना क्यों आवश्यक है। एक बार सोचिये, क्या नीती वाक्यों का हमारे जीवन पर प्रभाव होता है। हाँ, जरूर होता है। नीती वाक्यों का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव होता है। इन वचनों से हमारे जीवन में बहुत परिवर्तन होते हैं। इन नीद्वाक्यों का अनुसरन करने से हमारा जीवन परिवर्तन होते हैं, नैतिक भावनवों का विकास होता है, हम बुरे मार्ग से हटकर अच्छे मार्ग पर आ जाते हैं, समाज में अच्छे नागरिक कहलाते हैं और अच्छे बुरे का अंतर करने का विवेक हम में विकास होता है, इसी प्रकार के नीति को बोध कराने वाला एक पाठ आज हम पढ़ेंगे, पाठ का नाम है नीति दो है, नीति को बताने वाले या बोध कराने वाले दो है, ये दो है क्या है, दो है एक प्रकार के पद्य है, फिर दो है क्यों कहते हैं, पद्य क्यों नहीं कहते हैं, दोनों में छोटा सा अंतर है, क्या है कि पद्य चार पंक्तियों में होते हैं, लेकिन दो हा दो पंक्तियों में होता है, दोनों में ये ही अंतर है, दो पंक्तियों में लिखा गया पध्य को ही दोहा कहते हैं यहाँ पर हम रहीम और बिहारी एक दोनों कवियों के कुछ दोहे पड़ेंगे दोहे एक विशेश्विधा है, दोहं का भाव निगूड होता है छोटे छोटे शब्दों से अपार भाव का संचार होता है याने दोहे गागर में सागर भर देने वाले होते हैं दो पंक्तियों का दोहा विस्तृत भाव को दर्शाता है सूक्ष्म में गहरी भावनावों को व्यक्त करते हैं दो है अब चलेंगे पाट की ओर पहले उन्मुखी करण देखेंगे देखिए यहाँ पर एक छोटी सी कविता दी गई है पढ़ेंगे फलवाले जो तरू होते हैं धर्ती तक नम जाते बिन फलवाले व्रुक्ष व्यर्त ही अपनी अकड दिखाते बनो व्रुक्ष फलदार नम्रता से जीवन सरसाओ बुलबुल मेठा बोले कोयल प्यार सभी से पाए पर कवे की बोली उसको अपमानित करवाए बुलबुल कोयल बनो ना बोली कवे की अपनाओ फिर एक बार पढ़ेंगे ध्यान से सुनिये फलवाले जो तरू होते हैं धर्ती तक नम जाते बिन फलवाले व्रुक्ष व्यर्थ ही अपनी अकड दिखाते बनो व्रुक्ष फलदार नम्रता से जीवन सरसाओ बुलबुल मेठा बोले कोयल प्यार सभी से पाए पर कवे की बोली उसको अपमानित करवाए बुलबुल कोयल बनो ना बोली कवे की अपनाओ क्या है इसका भाव? कवी इस कविता के द्वारा क्या कहना चाहते हैं? फल वाले जो तरू होते हैं फल वाले का मतलब फल लगने वाले पेड़ फल वाले जो तरू होते हैं वे कैसे होते हैं? धर्ती तक नम जाते फल वाले पेड फल वाले रुक्ष धर्ती की ओर जुकते हैं विनम्रता से रहते हैं इसका भाव क्या है विनम्रता से रहते हैं अपने उपर फलों का भार रहने पर भी फलवाले व्रुक्ष धर्ती की ओर नम्त जाते हैं यानि जुकते हैं विनम्रता से रहते हैं इसके विपरीत बिन फलवाले व्रुक्ष व्यर्ती ही अपनी अकड दिखाते हैं बिन फलवाले व्रुक्ष जिन पेडों को फल नहीं लगते हैं वे बिना फलवाले व्रुक्ष हैं वे व्रुक्ष कैसे होते हैं व्यर्ती ही अपनी अकड दिखाते हैं अकड का मतलब गर्व घमंड बिना फल वाले वृक्ष फल नहीं देने वाले वृक्ष व्यर्त ही अपनी गर्व दिखाते हैं अपना घमंड दिखाते हैं इसलिए इन तुलना के साथ साथ कवी कहते हैं कि बनो वृक्ष फलदार नम्रता से जीवन सरसाओ हमसे क्या कहते हैं कवी बनो वृक्ष फलदार वृक्ष के जैसे बने रहे हमें कैसे रहना चाहिए फलदार वृक्ष के जैसे रहना चाहिए नम्रता से जीवन सरसाओ सरसाओ का मतलब बिताओ जीवन कैसे बिताना चाहिए कवी के अनसर नम्रता से फलदार वृक्ष के जैसे जीवन को बिताना चाहिए और क्या कहते हैं बुलबुल मेठा बोले कोयल प्यार सभी से पाए बुलबुल एक पक्षी का नाम है बुलबुल बुल्बुल की बोली कैसे होती है? मीठी होती है, बुल्बुल की बोली मीठा होता है और कोयल, कोयल प्यार सभी से पाए, कोयल अपनी बोली के कारण, बोली के वजह से सब का प्यार पाती है, कोयल की मीठी बोली से सब का प्यार पाती है, उसी प्रकार बुल-बुल भी सभी का प्यार पाती है, पर कव्य की बोली उसको अपमानित करवाए कव्य की बोली कैसे होती है गठोर होती है करकश होती है इसलिए उस बोली के कारण कव्य सबसे अपमान भोगना पड़ता है सबी से अपमानित करवाता है बुल-बुल कोयल बनो ना बोली कव्वे की अपनाओ इसलिए हम क्या बनना है बुल-बुल बनना है कोयल बनना है इसका मतलब हमारी वानी भी मधुर होनी चाहिए दूसरों को हानी ना पहुंचानी चाहिए बुल-बुल के जैसे कोयल के जैसे हमारी वानी भी मधुर होनी चाहिए मीठी होनी चाहिए और ना बोली कव्वे की अपनाओ कव्वे की बोली को अपनाओ मत कवी क्या कहते हैं हमारी वानी बुल-बुल कोयल की जैसे होनी चाहिए अब देखेंगे इस कविता के अंतरगत कुछ प्रश्ण दिये गए हैं कवी ने बिना फल वाले वुरुक्षों के विशय में क्या कहा है और दूसरा प्रश्ण है फलदार वुरुक्ष की विशेशता बताईए और तीसरा प्रश्ण है बुलबुल और कवे में अंतर स्पस्ट की जिए इन यहां पर देखिए कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं पहले चित्र में हमको फलदार वुरुक्ष दिखाई दे रहा है देखें हैंना बच्चो उस पेड दालिया कैसे हैं धरती की ओर जुके हैं अपने पर फलों का भार रहने पर भी वह पेड विनम्रता से है धरती की ओर जुक कर है आर उसके बाद के चित्र में देखिए बिना फलवाले पेड है बिना फलवाला पेड है उस पेड के उस पेड की शाखायें देखो कैसे हैं आस्मान की ओर उपर सर उठा कर है अकड दिखा रहा है घमंड कर रहा है और उसी प्रकार तीसरे चित्र में बुलबुल पक्षी है और चौथे चित्र में कोयल है और पांचवे चित्र में कोयल गा रही है अब सब कोयल के गाने को पसंद करते हैं न हाँ अब देखेंगे उन प्रश्णों के उत्तर पहला प्रश्ण क्या है कवी ने बिना फलवाले व्रुक्षों के विशय में क्या कहा है उत्तर क्या है इसका कवी ने कहा कि बिना फलवाले व्रुक्ष व्यर्त ही अपनी अकड दिखाते हैं यानि गर्व दिखाते हैं दूसरा प्रश्न है, फल्दार वुरुक्ष की विशेशता बताईए, फल्दार वुरुक्ष की विशेशता है कि फलों को देने वाला पेड बहुत नम्र होता है, यानि विनैसे रहता है, विनीत होता है, वह हमेशा जुक कर रहता है। तिसरा प्रश्ण है, बुलबुल और कवे में अंतर स्पस्ट कीजिए, बुलबुल की बोली मीठी होती है, कवे की बोली मीठी नहीं होती है, करकश होती है, कठोर होती है, इसलिए कवी हमसे क्या कहते हैं, बुलबुल और कोयल की बोली को अपनावो और चलेंगे अब उद्देशी की वर्ण। नीती दोहे नामक यह पाट का उद्देशी क्या है। देखेंगे। छात्रों को काव्य रचना में दोहों से परिचित कराना। शुरुजन करने की प्रेरणा देना। और उनमें नैतिक मूल्यों का विकास करना इस पाट का मुख्य उद्देश्य है। छात्रों को काव्य रचना में दोहों से परिचित कराना। काव्य रच्णा में कई विधाये हैं पद्य गीत गेय यह सभी विभिन्न प्रकार की विधाये हैं उसी प्रकार दोहा भी एक प्रकार की विधा है इस दोहा की विधा से परचित कराना और दोहों के सुरुजन करने की प्रेरणा देना और उनमें नाइतिक मूल्यों का विकास करना इस दोहों के द्वारा अपने मन में नाइतिक मूल्यों का संचार करना विकास करना भी एक उद्देश्य है और उसके बाद विधा विशेश पद्यरचना में दोहा एक विशेश पद्धती है दोहे बहुत प्रभावशाली होते हैं अब पहले ही सुन चुके हैं कि दोहों की विशेशता क्या है दोहे बहुत प्रभावशाली होते हैं और विस्तृत भाव को छोटे छोटे शब्दों में व्यक्त कर सकते हैं गागर में सागर भर देने वाले होते हैं इसका मतलब सूक्ष्म में गहरी भावनावों को व्यक्त करते हैं और अब चलेंगे विशय प्रवेश्की वोर देखिए नैतिक गुणों के विकास द्वारा ही हम अच्छे बुरे सही गलत में भेद कर सकते हैं है ना बच्चों हम में नैतिक गुण है तो हम में विवेक या अच्छे बुरे और सही गलत में हम विमर्ष कर सकते हैं क्या सच्चे हैं क्या अच्छे हैं क्या बुरे हैं क्या सही हैं क्या गलत हैं इनमें भेद कर सकते हैं इसलिए हम नैतिक विशयों से संबंदित ज्णान प्राप्त करना चाहिए। अब देखेंगे पहले नीती दोहे के कवी रहीम का परिचाई देखेंगे। यहां पर देखेंगे। कवी का नाम रहीम जीवनकाल 1556-1626 प्रसिद्ध रचनायें। रहीम सत्साई बरवई नाई का भेद शुरुंगार सोरट। विशेश वे संस्कृत अरभी फार्सी के विद्ध्वान थे। वे अकबर के दर्बार के नवरत्नों में एक थे। वे उनके प्रधान सेनापती वा मंत्री भी थे। माना जाता है कि बड़े दानवीर थे। कवी का नाम क्या है? रहीम। रहीम का पूरा नाम खान खाना अब्दुल रहीम है। रहीम का पूरा नाम क्या है? खान खाना अब्दुल रहीम। जीवन काल। रहीम का जन्म 1556 में हुआ और उनकी मृत्यू 1626 में हुई। रहीम की प्रसिद्ध रचनायें रहीम सत्साई बरवैनाई का भेद शुरूंगार सोरट आदी हैं। रहीम संस्कृत अरभी फार्सी के विद्वान थे। इन तीनों भाशाओं में वे पंडित थे। वे अकबर के दरबार के नवरत्नों में एक थे। बादशाह अकबर के दरबार में नवरत्न नामक नव कवी रहते थे। उन में से रहीम एक थे। वे उनके प्रधान सेनापती वा मंत्री भी थे। रहीम अकबर के दरबार में कवी के रूप में ही नहीं सेनापती के रूप में और मंत्री के रूप में भी काम किये थे। माना जाता है कि रहीम बड़े दानवीर थे। फिर एक बार कवी परिछए वाक्यों के रूप में देखेंगे। रहीम संस्कृत अरभी फार्सी के विद्वान थे। वे अकबर के दर्बार के नवरत्नों में से एक थे। वे उनके प्रधान सेनापती वा मंत्री भी थे। माना जाता है कि वे बड़े दानवीर थे। देखे है ना बच्चों कवी परिछे अब चलेंगे रहीम के दोहे। पहला दोहा देखिए। कही रहीम संपति सगे बनत बहुत बहुरीत बिपति कसवटी जे कसे तेई सांचे मीत। बच्चों इस दोहे में नए शब्द जो है उनको रेखांकित कीजिये। और अब देखेंगे कुछ शब्दों के अर्थ। यहां पर कही का अर्थ है कहता है। संपति धन दौलत या संपदा। रीती रीत का अर्थ है रीती विधा प्रकार। विपत्ती या आपत्ती कष्ट संकट। सांचे इसका मतलब सच्चे। कसवटी जांच परक्ष। मीत इसका अर्थ है मित्र। तेई इसका अर्थ है वही। सगे संबंधी। फिर एक बार दोहा पढ़कर इसका भाव समझने का प्रयास करेंगे। कही रहीम संपति सगे बनत बहुत बहुरीत। विपति कसवटी जे कसे तेई सांचे मीत। कही कहते हैं कही कार्थ हैं कहते हैं कौन कहते हैं रहीम। रहीम जी कहते हैं कि संपति इसका मतलब हमारे पास संपदा है तो हमारे पास दन है तो सगे बनत बहुत बहुरीत। सगे बनते हैं यानि संबंध बनते हैं संबंध बांध कर नाते रिस्ते बांध कर अपने बनने का प्रयास करते हैं बहुत से लोग। बहु रीत, बहु विधावों से अनेक प्रकार से बहुत से लोग कहीं कहीं से आकर अपने सगे संबंधी बनने का प्रयास करते हैं कब करते हैं? हमारे पास संपत्ती है तो, हमारे पास धन है तो कई लोग सगे बनते हैं, नाते रिष्टे बांध कर हमारे पास आते रहते हैं हमसे संबंध बांध कर सगे बनने का प्रयास करते हैं कवी कहते हैं बिपती कसवटी जे कसे बिपती का मतलव आपत्ती संकट या कश्ट कस्ट येक ऐसी कसवटी है उस पर कसने पर हमको पता चलता है कि उन लोगों में काउन जूटे हैं काउन अपने हैं यानि सच्चे संबंधी है, सच्चे मित्र हैं विपती एक कसवटी है, सुनार क्या करता है सोने को जांच पर रखने के लिए कसवटी पर कसते हैं तब मालुम होता है कि पता चलता है कि वह सोना सच है या जूटा है नकली है असली है या नकली है इसका पता चलता है उसी प्रकार कष्ट या संकट एक कसवटी है गीटुराई लांट दी कष्ट के समय जो हमारे साथ रहता है वही सच्चा मित्र है तेई सांचे मीत वही सच्चा मित्र है कस्ट के समय हमारे साथ देने वाला ही सच्चा मित्र है रहीम क्या कहते हैं इस दोहे के द्वारा हमारे पास धन है तो संपदा है तो सभी लोग नाते रिस्ते बांद कर हमारे पास आते रहते हैं जब हमारे पास धन नहीं होता है धन चले जाने पर उनमें से जो जूटे लोग होते हैं वे खिसक जाते हैं हमारे पास से दूर भागते हैं रहीम क्या कहते हैं जब हमारे पास संपत्ती होती है तब कितने ही लोग कहां कहां से आकर नाते रिस्ते जोड कर सगे बने रहते हैं। उन लोगों में हमारा सच्चा मित्र काउन हैं और पराया काउन हैं इसका निर्धारण फिपत्ती कर देती हैं। संकट के समय में जूटे लोग खिसक जाते हैं। अपने सच्चे मित्र संबंदी ही हमारे साथ देते हैं। इसका मतलब संकट के समय साथ देने वाला मित्र ही सच्चा मित्र है। अब इसका भाव लिख लीजिए। इस दोहे में रहीम कहते हैं कि यदि कोई भी आदमी धनवान बन जाता है तो सभी का आदर करने में ततपर रहते हैं। उसके साथ दोस्ती करने के लिए तयार रहते हैं, लेकिन उसके विपरीत किसी विपत्ती के कारण दुक्की होने पर कोई भी उसके दुक को बांटने के लिए तयार नहीं होता। ऐसी हालत में अपने सगे संबंदी भी पराये हो जाते हैं। रहीम इस दोहे के द्वारा यह संदेश देना चाहते हैं कि जो विपत्ती में अलग ना होकर साथ रहता है वही सच्चा मित्र है। सच्चा मित्र काउन है रहीम के अनसार। जो विपत्ती के समय हमारे साथ रहता है वही सच्चा मित्र है। समझ में आ गए हैं ना बच्चों। अब इस दोहे से संबंदित एक प्रश्न देखेंगे। रहीम के अनसार सच्चे मित्र की पाहचान कब होती है। जवाब देखिए। रहीम के अनसार सच्चे मित्र की पाहचान विपत्ती के समय होती है। यानि कस्ट के समय। हम जब कस्ट में हैं तो तब मालूम होता है कि हमारे मित्रों में काउन सच्चे हैं, काउर जूटे हैं। अपने काउन हैं और पराये काउन हैं इसका पता चलता है। विपत्ती में साथ देने वाला ही सच्चा मित्र है। विपत्ती में हमारे साथ जो रहता है, हमारी सहायता करते हैं, वे ही सच्चे मित्र हैं। विपत्ती सच्चे मित्र की पाहचान की कसवटी है। विपत्ती किस प्रकार की कसवटी है? सच्चे मित्र की पहचान करने की कसवटी है. हम जब हम कष्ट में हैं तब अपने लोग ही हमारे साथ देते हैं, पराये लोग खिसक जाते हैं. इसलिए विपत्ती एक अईसी कसवटी है, जो सच्चे मित्र काउन हैं और पराये काउन हैं, जूटे काउन हैं, इसका पता लगाता है. ठीक है बच्चों, अब हम इस सत्र का समाप्त करेंगे और दूसरे सत्र में हम अगले दोहा और बाकी बिहारी के दोहे भी हम अगले सत्र में देखेंगे. धन्यवाद.